हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा परिणाम एक मई के अंत तक तथा पीसीएस का जो UPPCS का रिजल्ट अभी तक प्राप्तांक जारी नहीं किया गया है उसके बारे में बताऊँगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो अनुदानित महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की लिखित परीक्षा का परिणाम मई के अंतिम सप्ताह तक आने के आसार हैं। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग UPHESC तीसरे चरण की परीक्षा में शामिल छह विषयों में आने वाली आपत्तियों के निस्तार के इंतजार में है, ताकि सभी ओएमआर सीट की स्कैनिंग एक साथ कराई जा सके। अधिकांश अधिकारियों की ड्यूटी लोकसभा चुनाव में लगी होने से परीक्षा संबंधित कार्य अपेक्षाकृत तेजी से नहीं हो पा रहे हैं। पहले और दूसरे चरण के उनतीस विषयों की संशोधित उत्तर कुंजी जारी होने के बाद इसके अभ्यर्थियों को परिणाम का इंतजार है। उनमें बेचैनी अधिक है जिन्होंने उत्तर कुंजी के आधार पर ही परीक्षा पास करने स्वतः आकलन कर लिया, लेकिन UPHESC की तैयारी ओएमआर सीट स्कैनिंग टुकड़ों में न कराकर एक साथ सभी विषयों की कराने के लिए है। तीसरे चरण की परीक्षा के लिए जिन छह विषयों के लिए हुई थी उनमें भी आपत्तियों के निस्तारण का इंतजार किया जा रहा था, जिससे कि परिणाम एक साथ दिया जा सके। इसकी आंतरिक तैयारी भी धीमी है क्योंकि UPHESC का अधिकांश स्टाफ चुनाव ड्यूटी पर है। सचिव वंदना त्रिपाठी का कहना है कि अभी आपत्तियाँ निस्तारण के लिए भेजी जा रही है। संशोधित कुंजी उत्तर कुंजी के आधार पर परिणाम जारी करने निर्णय यूपीएचईसी बोर्ड को लेना है। इन्होंने स्पष्ट किया कि परिणाम सभी विषयों के एक साथ आएँगे, ऐसे में कुछ दिन लगा लग सकते हैं। एक माह बाद भी जारी नहीं हुए पीसीएस प्री के प्राप्तांक। तो ऐसा बहुत जब से वेबसाइट पर आना रिजल्ट शुरू हुआ तब से बहुत आश्चर्य की बात है कि पीसीएस के प्री है जो कि 2018 का जारी हो गया, लेकिन प्राप्तांक अभी तक जारी नहीं किया गया है। तो पीसीएस 2018 की प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आए एक माह से अधिक हो चुके हैं, लेकिन कट ऑफ के अनुसार अभ्यर्थियों के प्राप्तांक अभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जारी नहीं हो सके हैं। इससे जो अभ्यर्थी परीक्षा में अनुत्तीर्ण हुए यह जानकारी नहीं पर कितने अंक से पछड़ गए। यूपीएससी ने पीसीएस दो हज़ार अठारह प्रारंभिक परीक्षा परिणाम तीस मार्च को वेबसाइट पर जारी कर दिया था। इसमें सचिव की ओर से कहना कि अभ्यर्थियों के प्राप्तांक कट ऑफ अंक की सूचना शीघ्र उपलब्ध कराई गई। इसे एक माह से अधिक हो चुके हैं, लेकिन UPPSC की तरफ से यह कदम नहीं उठाया गया है। परीक्षा में जो कि तीन लाख अंठानवे हज़ार छः सौ तीस अभ्यर्थी जो कि शामिल हुए थे, इन्हें पास और फेल अभ्यर्थियों के अभी तक उनके प्राप्तांक अंक की जानकारी नहीं है। जो अभ्यर्थी उत्तीर्ण हैं लेकिन अलग अलग वर्ग में चयनित हैं, उनको भी मार्कशीट देखने की आवश्यकता तथा जो सफल नहीं हुए वे देखना चाहते हैं कितने अंकों से उनका परिणाम रुक गया। इस पर कई अभ्यर्थियों की ओर से जल्द ही पीएससी पहुंचकर ज्ञापन देने की तैयारी की जा रही है। तो मतलब पीसीएस का तो रिजल्ट दे दिया गया है और यहाँ तक कि जारी भी नहीं किया गया और है जो कि मेंस लेने का सत्रह जून का डेट है उसकी भी तैयारी चल रही है। तो ये संभव तो नहीं लगता, लेकिन यहाँ तक कि मार्क्स भी नहीं जारी किए गए हैं। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।